दोस्तों, आज तो 1 दिसंबर 2020 है। 1 दिसंबर 2020 भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय लीडर, राजसमंद की एमएलए किरण जी माहेश्वरी का आज अंतिम संस्कार किया गया। किरण जी माहेश्वरी पूरे मेवाड़ की एक लाडली नेता थी। ये थी शब्द बड़ी मुश्किल से प्रयोग कर पा रहे हैं, कारण कि किरण जी माहेश्वरी हमारी फैमिलियर थी और मेरी क्या फैमिलियर, वो हर एक कार्यकर्ता को घर जैसे समझती थी। तो आज जब उनका स्वर्गवास हो गया, आज 1 दिसंबर दो हज़ार बीस को उनका ये अंतिम संस्कार भी हो गया, तो मुझे अपनी पुरानी बातें याद आई कि वो राजस्थान सरकार में जब मंत्री थी तो मैं राजसमंद जाकर उनका इंटरव्यू लाया। जन्मदिन का इंटरव्यू है, बट आप एक बार मैं तो श्रद्धांजलि दे रहा हूँ और उनकी पुरानी बातें याद करके ये पुराना इंटरव्यू वापस हमारे मेवाड़ चैनल पे चला रहा हूँ। कुल मिलाकर आज जो मेरी ये आवाज़ है वो 1 दिसंबर 2020 की है। आज के दिन किरण माहेश्वरी, जो कि हमारे मेवाड़ की बहुत लाडली नेता है, भारत सरकार भारतीय जनता पार्टी यानी कि भारतीय जनता पार्टी बीजेपी की राष्ट्रीय लीडर है, उनका स्वर्गवास हो गया। हार्दिक हार्दिक श्रद्धांजलि। हाँ, दोस्तों नमस्कार। हाँ, बहुत खुशी की बात है कि मेरे साथ राजस्थान सरकार की मंत्री श्रीमती किरण जी माहेश्वरी विराजे हुए हैं। हम सभी लोग जानते हैं कि किरण जी माहेश्वरी राजसमंद से विधायक हैं और रेगुलर दो बार विधायक हैं। दूसरी, हम उदयपुर वालों के लिए ये भी खुशी की बात है क्योंकि है तो हमारे उदयपुर की, उदयपुर में भारतीय जनता पार्टी में पिछले 30-35 साल से आप काम कर रही है। उदयपुर में आप हमारे उदयपुर निगम की अध्यक्षा रह चुके हैं, उसके बाद में उदयपुर की सांसद रह चुके हैं और उसके बाद में दो बार आज की तारीख में रेगुलर दो बार राजसमंद की एमएलए है और भारत सरकार में मंत्री है। मैडम आपका सॉरी राजस्थान सरकार में हो सकता है भारत सरकार का नाम लिया तो क्या पता क्या हो जाए। आ, हम उदयपुर वालों के लिए बहुत ज़्यादा खुशी की बात है कि हमारी किरण जी माहेश्वरी आज इतने बड़े बड़े पदों पर पहुंच गई है और राजसमंद में भी शान से काम कर रही है और राजसमंद का विकास कर रही है। क्योंकि ये मैं नहीं, मैं उदयपुर के राजसमंद के मेरे कई सारे मित्र हैं, उनसे पूछता हूँ। और इसी मौके पर किरण जी के साथ में हमारे राजसमंद नगर पालिका के पूर्व चेयरमैन श्रीमान दिनेश जी पालीवाल भी बैठे हुए हैं। सर, आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। कारण कि और राजसमंद की सारी पब्लिक ये पीछे हैं। हमें मालूम है कि ये राजसमंद के व्यक्ति किरण जी माहेश्वरी को बहुत चाहते हैं। क्यों मैडम, मेरा भाषण इसलिए लंबा हो रहा है कि क्योंकि हमारी भावना है कि आप इतनी आगे बढ़ी है तो हमें बहुत खुशी होती है। आ, सबसे पहले तो जन्मदिन पर आपको पूरे राजसमंद क्षेत्र में आपको बधाइयाँ दी है। सभी लोग अभी रात की लगभग साढ़े छः सात भी बजे हुए हैं तो भी लोग आ रहे हैं और सुंदरकांड सुंदरकांड के पाठ की तैयारी भी चल रही है। अब आप हमें आशीर्वाद स्वरूप राजसमंद की जनता के लिए भी कुछ कहें और उदयपुर की जनता के लिए भी कुछ कहें।
राजसमंद में आज मुझे बहुत खुशी है इस बात की कि राजसमंद में सभी लोगों के साथ में बिल्कुल दिल से जुड़ा हुआ है और आत्मीयता के साथ <clears throat> इन सब के काम में हम लोग लगे हैं। विकास बहुत हुआ है राजसमंद में, पिछले पाँच वर्ष में तो रिकॉर्ड ब्रेक विकास हुआ है। वैसे हर बार विकास हुआ ही है, लेकिन चूंकि सरकार भारतीय जनता पार्टी की दिल्ली में भी थी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार राजस्थान में भी थी, इसलिए जो कड़ी से कड़ी जुड़ी थी उसका बहुत बड़ा फ़ायदा राजसमंद को मिला। और राजसमंद में सड़कों का को देखें अगर, या हमारे जो पुरातत्व विभाग की ओर से जो विकास के कामों में हमारे नौ चौकी है और नौ चौकी के ऊपर पैनोरमा राणा राज सिंह जी का बना, नौ चौकी के अंदर गार्डन का विकास हो रहा है, इरिगेशन पार्क में विकास हो रहा है, सारे चौराहे यहाँ के बने हैं। यहाँ पर बहुत ही अच्छी सब्जी मंडी, आधुनिक सब्जी मंडी हम लोगों ने बनाई है। दो दो सब्जी मंडी, लगभग दो करोड़ की एक सब्जी मंडी बनी है। इसी तरीके से यहाँ पर स्टेडियम्स बने हैं बच्चों के खेल के खेल कूद के लिए। राजसमंद में सड़कें बहुत चौड़ी हुई है अच्छी लोगों के सहयोग से। तो मैं समझती हूँ कि बहुत ही अच्छा विकास राजसमंद में पिछले पाँच वर्षों में हुआ और लोगों के साथ में बहुत ही अच्छा जुड़ाव हुआ है। और यहाँ पर ऐसा लगता है जैसे हम अपने परिवार में बैठे हैं। उदयपुर चूँकि शुरुआत थी राजनीति के अंदर, अगर शुरुआत देखी जाए तो राजसमंद से ही हुई थी। राजसमंद उस समय उदयपुर का ही एक हिस्सा हुआ करता था, उदयपुर जिला था और राजसमंद उसी में था। और ये बात 88 89 की है जब मुझे यहाँ का मंडल का महामंत्री बनाया गया था, क्योंकि राजसमंद मंडल हुआ करता था उस समय उदयपुर ज़िले का। और उस समय मैं यहाँ पे मंडल की महामंत्री महिला मोर्चा की थी और उस नाते काम करते हुए हाँ, एटी एट एटी एट की बात है ये।
ये कितने लगभग तीस साल पहले? ओके।
और उसके बाद में उदयपुर शिफ्ट हुए हम लोग और उदयपुर शिफ्ट होने के बाद में फिर नाइन्टी फोर में उदयपुर में नगर परिषद के पार्षद का चुनाव लड़ा था और तब नगर परिषद की सभापति बनी थी और फिर सांसद, और उसके बाद में वापस से अब आज मैं यहाँ की विधायक हूँ राजसमंद की। तो ऐसा नहीं लगता है कि कोई उदयपुर राजसमंद ये कोई अलग अलग है, सब साथ ही हैं और एक ही है, क्योंकि ज़िला राजसमंद माने उदयपुर था और राजसमंद अब ज़िला बना है और सारी चीज़ें राजसमंद और उदयपुर की बहुत ही जुड़ी हुई है।
दोस्तों, किरण जी से बात कर रहे हैं, राजस्थान सरकार में मंत्री हैं, राजसमंद में हैं हम आज लोग। जैसा कि किरण जी ने बताया कि मैंने, मेरी शुरुआत ऐसे हुई थी, बिल्कुल मैं भी जानता हूँ इनको। और जब ये नगर हमारी जो परिषद थी उस समय जब चेयरमैन बनी थी, आज से लगभग 28 साल 27 साल हो गए उस बात को, वो 27 साल पहले उदयपुर शहर के जितने भी चौक हुआ करते थे किसी भी मोहल्ले के, वो सारे चौक कच्चे पच्चे कच्चे कच्चे हुआ करते थे, धूल मिट्टी उड़ती थी। पूरे उदयपुर शहर के जितने भी चौक देखते हैं अपने घर में किसी भी मोहल्ले में। तो मैडम हमें मालूम है कि आपने सभापति रहते हुए पहली बार कई वर्षों बाद उदयपुर शहर के सारे मोहल्लों के चौक बहुत बढ़िया कराए, नगर निगम में पार्किंग भी बनाई बहुत बड़ी, और उसके बाद में सारे रोड अच्छे किए। रोड के साथ साथ उस ज़माने में 35 साल पहले या 30 साल पहले आ, किसी सरकारी स्कूल के अंदर कोई निगम की महापौर या नगर पालिका की अध्यक्ष, नगर निगम की अध्यक्ष कोई सरकारी स्कूल का काम नहीं करती थी। लेकिन किरण जी माहेश्वरी ने उस ज़माने में, आज से 25 साल पहले, 28 साल पहले, कई सारे सरकारी स्कूल का काम भी कराए। मैडम ये तो बड़ी खुशी की बात है, ये कैसे सोच में आया उस ज़माने में?
देखिए, नगर परिषद का प्रथम दायित्व तो सड़क, पानी, बिजली, मैंने सफाई करना है, बराबर से बिजली आनी चाहिए और सड़कें वगैरह अच्छी रिपेयर होनी चाहिए और सफाई अच्छी हो, ये सारी चीज़ें तो मूल हमारा दायित्व है ही। लेकिन इससे हटकर भी हमें कुछ करना चाहिए। इस प्रकार की सोच रखते हुए हम लोगों ने जब स्कूल की कंडीशंस देखी थी सरकारी विद्यालयों की, तो वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। तो ऐसी स्थिति में हमें लगा कि जो बजट हमारा है उस बजट में से ही कुछ पैसा निकाल के हम लोग स्कूल की बिल्डिंग्स को भी ठीक करने चाहिए, और इसलिए हम लोगों ने स्कूल की बिल्डिंग्स भी ठीक करवाई थी। इसी के साथ में वहाँ पर एक नया काम ये भी हुआ था कि हम लोगों ने नगर के अंदर बहुत सारे ऐसी चीज़ें जो कि दायित्व से अलग हटकर भी, जैसे यूआईटी एरिया और नगर परिषद एरिया दो एरिया होते थे, लेकिन यूआईटी एरिया में भी हमने नगर परिषद की तरफ से सड़कें, क्योंकि यूआईटी अगर ध्यान नहीं देती तो वहाँ के लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ता था। तो सेक्टर तीन, चार, पाँच में पहली बार मैंने बहुत एक्सीडेंट्स होते थे और सिंगल रोड थी, उसको हम लोगों ने डबल रोड करवाई थी। और मुझे आज भी ध्यान है कि हमने उसके लिए दस लाख रुपए राज्य सरकार से मांगे थे, उन्होंने दिए थे, और दस लाख रुपए हमने अपने नगर परिषद से लगाए थे। बीस लाख रुपए की लागत से हमने वो डबल रोड बनवाई थी उस समय। तो अब तो ये फोर लेन हो गई है, लेकिन शुरुआत थी उस समय, आज से अट्ठाईस साल पहले नगर परिषद का एरिया you आई हिरणमगरी नहीं हुआ करता था, लेकिन हिरणमगरी में भी काफ़ी विकास उस समय हमने करवाया था यूआईटी एरिया होते हुए भी। तो नगर परिषद का मूल दायित्व ये तो है ही, लेकिन उसके अलावा भी नगर परिषद को कुछ हटके और करना चाहिए। इस प्रकार से राजसमंद में भी अभी नगर परिषद बहुत ही अच्छा काम करे। नगर परिषद के सभापति हमारे सुरेश जी पालीवाल हैं यहाँ पर, और पूरी अच्छी पार्षदों की टीम है।
नगर परिषद का सफाई, बिजली और सड़क ये तो है ही, लेकिन नालियाँ बनाना ये सब है ही, लेकिन इसके अलावा भी आज यहाँ पर auto rickshaw, pink auto service के नाम से हम लोगों ने एक ऑटो सर्विस शुरू करी है नगर परिषद के माध्यम से, जिस ऑटो सर्विस के अंदर हम लेडीज़ को फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर जाते हैं। लेडीज़ को अगर यहाँ से हॉस्पिटल जाना है तो वो अपना टेलीफोन के ऊपर ऑटो को कॉल कर सकती है। और पांच ऑटो अभी हमने प्रथम फेज़ में शुरू किए हैं, जो इसका लड़कियाँ ही है जो उन ऑटो को चलाती हैं और लेडीज़ के लिए ही ये ऑटो मूल रूप से शुरू किया है। ऐसे ही हम लोगों ने महिलाओं के सशक्तिकरण की दृष्टि से चार सेंटर्स हमने सिलाई सेंटर शुरू करे हैं। उनमें हर सिलाई सेंटर में पंद्रह सिलाई की मशीनें हैं। वहाँ पे सिखाने वाली लेडीज़ आती हैं, वो सीखने वाली आती हैं और बहुत ही अच्छा वो सेंटर्स चल रहे हैं जहाँ पे बहुत अच्छी भीड़ रहती है और बैचेस निकालते हैं हम लोग उसका। अभी फर्स्ट फर्स्ट बैच हमारा चल रहा है उसमें। इसी प्रकार से
जैसा कि हम राजस्थान सरकार की शिक्षा मंत्री किरण जी माहेश्वरी से बात कर रहे हैं। किरण जी, अब आप और क्या, क्योंकि विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं, तारीखें घोषित हो चुकी है, डिक्लेयर होना ही होना है कि टिकट तो आपको ही मिलेगा, तीसरी बार आप यहाँ से विधायक बनेगी। अब भविष्य में क्या राजसमंद में विकास की काम देखते हैं यहाँ पे, क्योंकि राजसमंद में बहुत बड़े बड़े मंदिर भी हैं, कई सारे टूरिस्ट भी आते हैं, बहुत बड़ी राजसमंद झील भी है, तो राजसमंद में आगे क्या विकास के रास्ते होते हैं जो पूरा हिंदुस्तान जुड़े, क्योंकि नाथद्वारा नाथद्वारा में तो लगभग पूरे हिंदुस्तान के टूरिस्ट आते हैं। राजसमंद
देखिए, राजसमंद में बहुत स्कोप है अभी विकास करने का और हम लोग उस पथ पर चल रहे हैं। हम लोगों के काफ़ी विकास के काम अभी चल रहे हैं जिसको कि अभी मूर्त रूप पूरा नहीं दे पाए। बहुत सारे ऐसे हैं जो काम कंप्लीट हो गए। हमारे यहाँ पर अन्नपूर्णा माता का मंदिर है, जिस तरीके से अपन उदयपुर में नीमच माता मंदिर देखते हैं, वैसे ही यहाँ पर अन्नपूर्णा माता मंदिर है। उस मंदिर को, पहाड़ी को पूरा डेवलप करने का काम हम हमारा चल रहा है, जिसका फिफ्टी परसेंट काम हुआ है, फिफ्टी परसेंट अभी और होना है। इसी तरीके से नौ चौकी है जो राणा राज सिंह जी ने बनाई है, वहाँ पर हमने एक पैनोरमा बनाया, उनके जीवन से, राणा राज सिंह जी के जीवन से जुड़ी हुई वो सारी महत्वपूर्ण घटनाओं को वहाँ पर हम लोगों ने संजोया है। इसी तरीके से उसके पास में एक अच्छा गार्डन जो कि लगभग आठ करोड़ रुपए हम केंद्र सरकार से लेकर आए, उसका काम भी अभी चल रहा है, तो वो भी आने वाले दो तीन साल के अंदर वो पूरा होगा। ऐसे ही हमारे यहाँ पर राजसमंद में बहुत सारी माइनिंग रोड्स और दूसरी रोड्स हैं जिन लोगों के काम अभी करने हैं, उनको सबको करना है। यहाँ पे ट्रेन की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, जिस ट्रेन की प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व करना चाहते हैं। यहाँ नाथद्वारा में मनियाना तक मैं जब पिछली बार सांसद थी तो तब हमने लालू प्रसाद यादव जी से सैंक्शन कराई थी और उसके बाद वो काम चला और मनियाना तक स्टेशन बना और रेलवे की लाइन जुड़ी है ब्रॉडगेज की। लेकिन मनियाना से राजसमंद तक लाइन लाना है, ये हम लोग का एक सपना है कि ब्रॉडगेज हमारी राजसमंद तक आ जाए तो बॉम्बे से अहमदाबाद बॉम्बे जुड़ रही है और अहमदाबाद और उदयपुर जुड़ रही है, तो अहमदाबाद उदयपुर जुड़ जाती है तो जो उदयपुर आते हैं वो कांकरोली तक राजसमंद तक भी आ सके। इसके लिए हम लोगों का प्रयास रहेगा कि जो पंद्रह किलोमीटर नाथद्वारा से और लाइन डालनी है ब्रॉडगेज की, वो डाल के कांकरोली तक हम ले आएँ, ताकि हमारे मार्बल व्यवसायियों को भी अच्छा होगा और उन लोगों के लिए भी ठीक होगा। तो ऐसे ही तीन चार एक बड़ा ऑडिटोरियम बनाना है। उदयपुर में बहुत सारे ऑडिटोरियम्स हैं, सुखाड़िया सर्कल, सुखाड़िया ऑडिटोरियम है, आप लोगों ने तीन चार अभी और नए यूनिवर्सिटी में भी ऑडिटोरियम है, लेकिन राजसमंद में ऑडिटोरियम अभी नहीं है। राजसमंद जिला मुख्यालय तो बन गया था 91 92 में, लेकिन उसके बाद से लेकर जो डेवलपमेंट है वो डेवलपमेंट अभी पिछले पाँच साल में दिख रहा है कि ये जिला मुख्यालय का स्वरूप आया है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऑफिसर्स यहाँ पर बने हैं और सारी चीज़ें यहाँ पर सुविधाएं हो रही है। तो अभी बहुत कुछ करना है राजसमंद में।
मैं तो यही चाहूँगा, क्योंकि दोस्तों किरण जी माहेश्वरी से बात कर रहे हैं। किरण जी माहेश्वरी ने अपना राजनीतिक करियर पूरा उदयपुर से स्टार्ट किया, कई बहुत बड़े बड़े पदे पर रही, चुनाव जीते हैं, सब कुछ हुआ, सब कुछ बता सकते हैं। और, और किरण जी में इतना अपना आईक्यू है, आज तो इनमें बहुत बड़े आईक्यू है कि पूरे राजस्थान सरकार को चला रही है, क्योंकि राजस्थान सरकार में मंत्री है। लेकिन जब ये निगम की महापौर थी तब भी निगम उदयपुर शहर में बहुत बड़े बड़े काम किए। मैडम, आप आज आपका बर्थडे है, सारे लोग आए हैं और ये पूजा पाठ भी होने वाला है, तो आप आज दिन भर कहाँ कहाँ संपर्क किया?
आज हमने अपनी दिनचर्या सुबह पाँच बजे से शुरू करी। हम सुबह पाँच बजे यहाँ से घर से निकले और साढ़े पाँच तक हम चार भुजा जी के मंगला के दर्शन करने पहुँचे। चार भुजा जी के मंगला के दर्शन करने के बाद द्वारकाधीश के मंगला के दर्शन किए। उसके बाद गौशाला में गए, जहाँ हम लोगों ने गौ माता के दर्शन भी किए और गौ माता के साथ में वहाँ पर घंटा डेढ़ घंटा बैठे, वहाँ गौ पालन के साथ सभी जो थे वहाँ पे। इसके साथ में हम लोगों ने माता जी के दर्शन किए। फिर हमने द्वारकाधी अपना नाथ द्वारा श्रीनाथ जी के यहाँ राजभोग करवाया। हमारे यहाँ की जो एससी बच्चियाँ हैं, जो उनका एक छात्रावास है, उस छात्रावास में हमने जन्मदिन मनाया उन बच्चियों के साथ में। उमराया भी गए, वहाँ पर भी हनुमान जी का बहुत बड़ा मंदिर है, वहाँ हम लोगों का एक कार्यक्रम था। इस प्रकार से पूरा दिन इतना व्यस्त रहा। बहुत सारे हमारे जो परिवार के लोग हैं उन लोगों के सबके साथ में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आयोजन चलता रहा। कहीं महिलाओं ने स्वागत किया, कहीं हमारे ऑटो रिक्शा चलाने वाली यूनियन ने स्वागत किया। तो ऐसे सारी चीज़ें चलती रही। लेकिन आज अभी शाम को हम लोग परिवार के साथ सभी लोग यहाँ पर सुंदरकांड का पाठ रखा है और उसको हम लोग करेंगे और ईश्वर से यही प्रार्थना करेंगे कि हम सब आ, जो है वो सुख समृद्धि हो, खुशहाली आए इस पूरे क्षेत्र के अंदर, क्षेत्र के लोग खूब अच्छी तरीके से सुखी रहें, यही सारी प्रभु से प्रार्थना करेंगे।
बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब मेरे साथ एक और, हालांकि मेरे मित्र हैं, भारतीय जनता पार्टी के अच्छे कार्यकर्ता हैं, दिनेश जी पालीवाल। दिनेश जी दि, दिनेश जी पालीवाल जो कि राजसमंद नगर निगम के चेयरमैन भी रह चुके हैं, अभी
बीएमएस के हैं, भारतीय मजदूर संघ के हैं, बीएमएस में आ
ये नहीं, भारतीय भारतीय मजदूर संघ के भी हैं, इनके पास में बैठ जाता हूँ। बड़ी खुशी की बात है कि हमारे दिनेश जी जो चेयरमैन रह चुके हैं नगर निगम के, हमारे बहुत पुराने मित्र हैं, लगभग चालीस साल से पुराने। आप शिवलाल मेवाड़ के भी अध्यक्ष रह चुके हैं, फिर महापौर बने, और फिर जब भी किरण जी माहेश्वरी का चुनाव होता है, चाहे लोकसभा लोकसभा में चुनाव हो, चाहे दो बार विधायक के चुनाव हो, इनका कंधे से कंधे भिड़ाकर ये इनको जिताने में पूरा काम करते हैं। दिनेश जी भाई साहब, बहुत बहुत शुभकामना आपको, क्योंकि आप मित्र हैं। है तो किरण जी हमारे उदयपुर शहर की, देखो तो आपको आ, आपको कैसे लग रहा है ये बताओ।
नहीं नहीं हमारे राजसमंद से हमारे राजसमंद हमारे राजसमंद शहर से है और उदयपुर ज़िले से थे उस समय, लेकिन राजसमंद शहर से थे और यहीं से शुरू हुए और आगे जाकर अभी पंद्रह साल से जो यहाँ राजसमंद को माननीय किरण जी माहेश्वरी ने जो नेतृत्व दिया है, उससे हम लोग सभी कार्यकर्ता बिल्कुल पूरे तन मन धन से इनके साथ लगे हुए हैं।
हाँ।
और माननीय किरण जी माहेश्वरी हमारी बराबर जो भी समस्या आती है उस समय हर समय रहते हैं। अभी पिछले दो वर्ष से मैं भारतीय मजदूर संघ में काम कर रहा हूँ, उधर भी जेके टायर में जो यूनियन अभी बहुमत में है और मान्यता मिल चुकी है, वो माननीय किरण जी माहेश्वरी का उसमें बहुत ही सहयोग रहा। और आज जन्मदिन के दिन मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ कि आने वाले चुनाव में सात तारीख को जो सात दिसंबर को जो मतदान है, उसमें भारतीय मजदूर संघ भी अपना पूरा साथ भारतीय जनता पार्टी के साथ इसमें सहयोग करेगा और किरण जी माहेश्वरी को पूर्व में जो विजय मिली है उससे भी अधिक मतों से हम यहाँ से राजसमंद से विजय कराएंगे और आगे और भी शुभकामना भविष्य की करते हैं। इसी आशा और साथ धन्यवाद। जय भारत।
चलो, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये थे दि, दिने, दिनेश जी पालीवाल। दिनेश जी पालीवाल बहुत बड़ी शख्सियत है, क्योंकि हम लोग ने भी बहुत सारा काम किया आज से तीस पैंतीस साल पहले, और हम लोग भी बहुत धार्मिक प्रवृत्ति के आदमी हैं। हम तो दिसंबर जो छः दिसंबर लोग जिसको कहते हैं, हम लोग दिनेश जी पालीवाल, किरण जी माहेश्वरी, गोदा साहब, जो सिंह जी दाई जी, ये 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 छः ये ये छः तारीख है जो हम लोग उस ज़माने में साथ थे, हमें कभी कभी याद होते हैं कि ये टोली आज बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही है।
सब जने गए थे छः तारीख को वहीं थे। हाँ।
बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय मेवाड़। प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.